रहे हैं लेकर वो गम सब कुछ सहते पर लगता है कम। ओ मेरे पापा कैसे बताऊँ तू है मैं जाता है कहाँ? बाबा बैठा खाटू में भुलाता है वहाँ। सुनो।
नमस्कार जोहार आदाब मैं हूं आपका आज़ाद और आप देख रहे हैं Johar News. आज हम आपका एक ऐसी बेटी से आपका जो परिचय कराने जा रहे हैं जिसकी सुरीली गाना का सभी कायल हो चुके हैं। पूरे सोशल मीडिया में अभी इनका आ, गाना जो है ट्रेंडिंग पे है। ऐसा गाना जो आप सुनेंगे तो रुकेंगे नहीं, आप इनकी आवाज़ का कायल हो जाइएगा। आइए हम उनसे बात करते हैं और उनका परिचय करवाते हैं। तो पहले अपना नाम पूरा बताइए, क्या नाम हो?
मेरा नाम अपराजिता राॅय है।
अपराजिता, ये बताइए कि अभी किस क्लास में पढ़ रहे हैं, कौन सा स्कूल में?
एट क्लास केंद्रीय विद्यालय गोड्डा में।
अच्छा, ये गाना कब से स्टार्ट किया गाने के लिए?
जब मैं नौ वर्ष की थी तभी से।
नौ वर्ष की। अच्छा, आपकी बेटी गाना गा रही है, आप लोग कितना सपोर्ट कर रहे हैं?
हम लोग का फुल सपोर्ट है।
हम्म।
हमेशा हम लोग इनका सपोर्ट ही करते हैं जहाँ पर भी जाने का
ये गोड्डा जैसा ही जो छोटा गोड्डा जैसा ही छोटा जगह है, यहाँ उतना ये इस, इस तरह का मार्केट नहीं कि यहाँ लोग गाना गाए। कैसे शौक चढ़ा मन आया बेटी में इस तरह का?
हम लोग का ये नहीं है कि एक पैसन के तौर पर हम लोग नहीं देखते हैं इसको, बल्कि हम लोग गाना गाते हैं, हम लोग दोनों खुद भी और मेरी बेटी भी गाती है, हम लोग को दिल को सुकून पहुँचता है।
आप भी गाना गाते हैं?
हाँ गाते थे, अब हल्का फुल्का गाते हैं घर परिवार के साथ।
स्कूल लाइफ से अभी स्टार्ट किए थे।
हाँ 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 हाँ।
तो आप इसके पिता हैं, आप क्या काम करते हैं?
जी हम तो शिक्षा विभाग में हैं और हम लोग माने हमारे अंदर में कुछ स्कूल है जिसको हम लोग को देखना पड़ता है।
हम्म, हम्म। तो ये तो हाँ, तो गाना आप ही आप भी गाते थे गाना?
माने विंग्स ऑफ़ हाँ। हाँ गाना हम स्कूल कॉलेज लाइफ में हम भी गाए हैं, शौक़ रहा है मेरा।
हाँ। तो क्या सपना था जो आप नहीं पूरा कर पाए, अब अपना बेटी के रूप में उसको देख रहे हैं?
दरअसल ये है कि उस ज़माने में जब हम लोग गाया करते थे तो इसको लोग उतना अच्छा नहीं देखते थे। उस दृष्टि से लोग नहीं देखते थे कि ये जो है कला है, इसको आगे बढ़ने देना चाहिए। गार्जियन लोग भी पुराने ख़यालात के थे, उन लोग को भी नहीं लगता था कि इन लोग को आगे बढ़ना चाहिए इस इस क्षेत्र में, पढ़े लिखे कुछ करे, जो हर एक गार्जियन का सपना होता है। तो हम लोग जो है घुट करके इधर उधर थोड़ा बहुत गा ऊ करके इससे में अपना जो है दिल खुश करके रह गए।
अभी आपका बेटी गा रही है, कैसा लग रहा है, कितना सपोर्ट कर रहे हैं इसको?
लेकिन लग रहा है कि जो हम लोग का अधूरा सपना है उसको धीरे धीरे पूरा कर रही है।
चलिए, अधूरा सपना है, धीरे धीरे अब बेटी ही पूरा कर रही है। तो अभी तक कहाँ कहाँ परफॉर्मेंस दिए हैं आप?
अभी तो गोड्डा में जितना जगह है वहाँ पे दे चुके हैं।
हम्म।
सांस्कृतिक कार्यक्रम में बुलाया जाता है।
अच्छा, एक गाना आपका पूरा चल रहा है सोशल मीडिया में, पापा ओ पापा, तो उसका कुछ हल्का जो लाइन है वो गा दीजिए ताकि दर्शक सुने क्या है गाना वो।
जिए जा रहे हैं लेकर वो गम, सब कुछ सहते पर लगता है कम। जिए जा रहे हैं लेकर वो गम, सब कुछ सहते पर लगता है कम। ओ मेरे पापा कैसे बताऊँ, तू है मेरा तेरे हैं हम। जिए जा रहे हैं लेकर वो गम, सब कुछ सहते पर लगता है कम।
चलिए, लगता है कि संगीत का जो सुर है, जो आवाज़ आप सुन लिए, आप समझ ही गए होंगे कि आने वाले समय में ये बेटी एक रिकॉर्ड कायम करेगी। तो ये बताइए, आप भी गाना गाते हैं घर में परिवार के साथ, आप यदि एक लाइन कोई गुनगुना दें।
आजा सनम मधुर चांदनी में हम, तुम मिले तो वीराने में भी आ जाएगी बहार। आजा सनम मधुर चांदनी में हम, तुम मिले तो वीराने में भी आ जाएगी बहार।
आप भी मिक्स कर दीजिए थोड़ा हल्का उसी में।
पल पल दिल के पास तुम रहती हो, जीवन मीठी प्यास ये कहती हो, पल पल दिल के पास तुम रहती हो।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। पूरा फैमिली ही गानों में डूबे हुए हैं और अच्छा गला है। अच्छा ये बताइए, आगे क्या प्लान है पढ़ाई लिखाई करने के बाद, गायकी के क्षेत्र में कितना आगे जाना है?
एक तो मुझे एक गुड क्वालिफायर बनना है, साथ ही एक अच्छा सिंगर भी बनना है।
अच्छा सिंगर बनना है। अच्छा, कभी अपना ये चांस देने के लिए गए कि नहीं, जैसे डांस सॉरी कई ऐसे प्रोग्राम होते हैं टीवी पे, नेशनल मीडिया पे, नेशनल चैनल पे, तो कहीं ऑडिशन में गए हैं कि नहीं?
हाँ, मैंने दो ऑडिशन दिया है, एक सारेगामापा लिटिल चैम्प्स का और एक सिंग दिल से का।
अच्छा, जब गाते हैं तो और क्या कुछ लगता है, क्या कमियां नज़र आती है, किस तरह का यहाँ पर और माहौल होना चाहिए गाना का, कहीं कुछ कमी नज़र आती है गाना में जैसे गाते हैं, गाइडलाइन की ज़रूरत है या किसी गुरु का ज़रूरत पड़ता है?
मेरे पेरेंट्स की तरफ से तो मुझे फुल सपोर्ट रहता ही है और ऐसे तो हम घर ही में सीखते हैं और क्लासिकल हारमोनियम के लिए गुरु का ज़रूरत पड़ता है।
हम्म, हम्म, हारमोनियम आता बजाने के लिए? कब, कितना दिन से सीख रहे हैं हारमोनियम में?
हाँ, हारमोनियम आता हारमोनियम दो साल से सीख रहे हैं।
दो साल से। आप लोग एक भाई एक बहन
हाँ।
चलिए, अर्पिता रॉय है, अपराजिता रॉय है, सॉरी।
अपराजिता।
अच्छा गाना गाती है लगातार गा रही है कोशिश कर रही है कुछ अलग करने का। अच्छा कहीं भक्ति वगैरह का कहीं से चांस आया है चैनल किसी चैनल में भक्ति का गाना गाए हैं?
हाँ एक चैनल है यूट्यूब पे श्याम दीवानी उसमें मैंने भक्ति का भी सॉन्ग गाया है।
हम्म।
एक दुर्गा माँ का था और एक कान्हा का एक खाटू वाले श्याम बाबा।
अच्छा खाटू वाला श्याम बाबा का कुछ एक पंक्ति गुनगुना दीजिए।
ओ बावरे ओ बावरे तू जाता है कहाँ? बाबा बैठा खाटू में भुलाता है वहाँ। सुन बावरे ओ बावरे तू जाता है कहाँ? बाबा बैठा खाटू में बुलाता है वहाँ।
ये ये थे अपराजिता रॉय और चाहे भक्ति गाना हो क्लासिकल हो या कोई भी गाना किसी भी फ़िल्म अच्छा गा रही है अच्छा कर रही है। बहुत छोटा ज़िला है गोड्डा और यहाँ से एक उभरता हुआ सिंगर के रूप में अपने आप को स्थापित कर रही है। पूरे ज़िला में इसका नाम है हर क्षेत्र में हर जगह चाहे वो आप प्रशासन का यदि कोई कार्यक्रम हो या कोई सरकार का कोई कार्यक्रम हो तो हर कार्यक्रम में ये बेटी वहाँ नज़र आती है। अब हम आशा करते हैं कि ये बेटी पूरे ज़िला का नाम पूरे देश में करे पूरा विश्व में इसका नाम हो आने वाले समय में एक बड़े गायकार के रूप में उभरे और हम लोग तमाम लोगों का इसका समर्थन बना रहेगा। आप भी इनका गायकी को यदि पसंद करते हैं इसका एक चैनल भी है क्या चैनल का नाम आपका?
यूट्यूब में अगर सर्च करेंगे अपराजिता रॉय सिंगर तो मेरा गाना आ जाएगा।
तो अपराजिता रॉय एक सिंगर इसका चैनल भी है। अगर आपको इसको गाना अच्छा लगे तो ज़रूर उसको फॉलो कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और सपोर्ट कीजिए ताकि ये बेटी अपना जो परचम वो पूरा देश में लहरा सके। बने रहिए आप लोग तब तक। Johar News के साथ धन्यवाद।